Hi everyone, you're welcome to my channel My English Book आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ 9 ऐसे टिप्स जो आपकी help करेंगे आपके exam में long question के answers लिखने पर mostly क्या होता है कि students को ये मालूम नहीं होता कि long question का answer किस तरीके से दिया जाता है उसमें क्या-क्या points को ने include करना चाहिए या question को किस तरीके से present करना चाहिए इस वज़े से क्या होता है कि आपके पास question का answer तो होता है लेकिन आप उसे सही से present नहीं कर पाते इसलिए आपके marks कट हो जाते हैं तो आज की वीडियो में ऐसे ही मैं 9 tips आपके लिए लेकर आई हूँ जिनको अगर आप follow करते हैं तो आपके question का answer attractive भी होगा, useful भी होगा और जो आपका evaluator होगा उसको अच्छे से पता भी चल जाएगा कि actual में आप कहना क्या चाहते हैं तो ये वीडियो सभी के लिए useful है अगर आप 11, 12th के student है या आप university के student है आप BA कर रहे है या MA कर रहे है उन सभी के लिए ये वीडियो काफी useful है क्योंकि long questions जो हमारे हैं वो 9th class से ही begin हो जाते हैं तो हमें long question का answer लिखने की technique बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं long question के types की देखिए long question जो है दो तरीके के होता है एक तो इस तरीके से होता है जिसके कहीं सारे part होता है जैसे question है who was Robert Frost ये एक part हो गया जिसमें आपको बताना है Robert Frost कौन है दूसरा इसका part हो गया discuss about his poetic characteristics ये इसका दूसरा part हो गया and write the critical appreciation of his poem the road not taken ये इसका तीसरा part हो गया तो total इस question के तीन part हो गया तो अगर आप इसको इसका question का answer लिखेंगे तो सबसे पहले आप लिखेंगे introduction of Robert Frost उसके बाद उनकी आप heading डालेंगे poetic characteristics उसके बाद critical appreciation लिखेंगे जब आप the road not taken का critical appreciation लिखेंगे तो उसमें बहुत सारे headings आजाएंगे जैसे की title, theme, imaginary, language, diction तो ये question अपने आप में ही बहुत बड़ा बन जाएगा तो इस तरीके के question का answer देना easy होता है लेकिन अगर ये question सिर्फ इतना सा आजाए long में discuss the poetic characteristics of Robert Frost इस question का सिर्फ एक पार्ट है यहाँ पर तीन पार्ट थे ये long अपने आप बन जाएगा क्योंकि इसमें heading इतने सारे है लेकिन इसमें आपके heading इतने जादा नहीं बन पाएगे जितने इसमें बन पा रहे थे तो यहीं पर हमें main problem face करनी पड़ती है कि जो एक पार्ट का long question आता है उसका answer किस तरीके से लिखा जाए कितने pages का लिखा जाए और किस तरीके से answer को present किया जाए तो इसी के बारे में हम discussion करेंगे कि answer को लिखते समय आपको किन बातों का ध्यान करना चाहिए तो सबसे पहला number point जो है वो है read the question carefully and not to write summary सबसे पहले आप अपने question को carefully read करिये उसको समझे कि उसमें क्या पूछा गया है क्या-क्या उसमें points बन सकते हैं इसकी strategy आप अपने दिमाग में ही create कर लिजे बजाए उसको copy पर लिखने से क्योंकि अगर वो गलत होगे तो आपको काटना पड़ जाएगा तो कम से कम एक proper time अपने mind में long question के लिए दीजिए इस बात के लिए कि आप उसमें क्या-क्या points एड करेंगे और कभी भी summary मत लिखिए generally English के students क्या करते हैं अगर उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो उसको simply page fill करने के लिए उसमें summary include करके आ जाते हैं तो summary को मत लिखिए आप question को अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए कि question में क्या पूछा गया है दूसरा जो आपका point है वो है admit your error admit your error से मेरा मतलब यह है कई बार आप question जब लिखते हैं तो आपका कुछ mistake हो जाता है तो उसको ऐसे ऐसे काटने के बजाए आप उसको simply ऐसे आराम से cut कर दीजिए और जो भी आप correct यहाँ पर लिखना चाते हैं वो आप लिख दीजिए इस तरह की की जो cutting होती है आपके question को बहुत ज़ादा disattractive बनाती है और आपको जो impression है checker पर वो गलत पड़ता है तो simply आप cut कर दीजिए लेकिन आप try कीजिए कि आप mistakes जितनी हो सके उतनी थोड़ी कम कीजिए तीसरा point है maintain word limit do not fill the pages सबसे पहला आप word limit में से भार मत निकली अगर आपसे किसी long question का answer 200 words में मांगा गया है तो 200 words में ही दीजिए उसको 300 तक मत ले कर जाएए ऐसा नहीं है कि अगर आपने उसको exceed कर दिया तो आपको ज़्यादा marks मिलेंगे जो paper में conditions दी गई होते हैं उनका भी ध्यान रखना पड़ता है do not fill the pages pages को मत भरिए कुछ भी ऐसे ही कुछ भी fill मत कीजिए अपने content से related ही लिखिए भले ही आपका एक दो page कम हो जाए लेकिन word limit के अंदर हो और आपने जो content लिखा है वो बिल्कुल सही हो कई बार students सोचते हैं जब वो exam दे कर आता है कि उसके friend ने 15 pages भर दिया और उसने सिफ 10 pages भरे हैं तो वो person सोचता है कि शायद मुझे कम marks मिलेंगे उसने 15 pages फिल किया तो उसको जादा marks मिलेंगे नहीं माइने रखता है content और और word limit आपने word limit के अंदर ही 200 सब्दों के अंदर ही आपने बिल्कुल सही content लिखाओ चोथा जो आपके लिए tips है वो है do not create large distancing among the words आपने कई बार कुछ ऐसे students देखे होंगे जो इस तरीके से paper में question का answer लिखते है line skip करते हैं और words के बीच में बहुत जादा gap देते हैं ये एक artificial distance है otherwise जितना content इस page पर लिखा हुआ है उतना content सिर्फ दो paragraph में आ सकता है ये same paragraph जो मैंने यहां पर लिखा हुआ है तो इस तरीके की कोशिश मत कीजे ये pages fill करने की टक्नीक होती है लेकिन ये सब बिलकुल artificial है इतना जाद आपको gap देने की कोई जरूरत नहीं है number five जो आपके लिए tip है वो है add statements and quotations इससे पहले मैंने एक video डाला था जिसमें मैंने character sketch लिखना सिखाया था और उस video में मैंने आपको बताया था कि आप कैसे quotations को और statement को अपने question में add कर सकते हैं अगर आपने वो video नहीं देखा है तो link description में आप देख सकते हैं लेकिन मैं आपको बता देती हूँ यह तरीका होता है quotations को यह statement को अपने question में add करने का इससे फायदा यह होता है कि evaluator को पता चलता है कि हाँ आपने text को अच्छे से पढ़ा है और आपका question भी काफी attractive लगता है और जबी भी आप statement यह quotations को डाले तो उसको highlight करने का कोशिश करें उसके बार number six जो आपकी लिटिप है वो है do not write it like a story maintain paragraphs or points आपका जो भी long question है आप उसको एक कहानी की तरह या एक कथा की तरह मत लिखिए proper paragraph आप छोड़िए proper distance को आप maintain कीजिए punctuation marks का आप ध्यान रखिए और points, paragraphs को आप अच्छे से maintain कीजिए जहाँ पर paragraph आपको छोड़ना है महाँ पर paragraph छोड़िए उसको properly maintain करके लिखिए ताकि वो attractive लगे और पता चलेगी कहाँ पर क्या बात कही गई है और क्या नहीं कही गई है तो यह काफी important point है आपके long question के answer को लिखने में number seven जो आपके लिए tip है उसी पर पढ़ती है जैसे कि अगर किसी writer की biography लिखने के लिए आई आपने biography लिखी है तो इस biography में poet को या writer को जो जो अवोर्ड मिले है उसके जो sun है जो years के time है उन सब को आप highlight कीजे या underline कीजे वो काफी useful और काफी important information होती है इसलिए number eight जो आपके लिए है वो है draw diagrams if required अगर आप science वगेरा के student है तो अगर diagram अगर आपको आता है आपको paper में बनाने के लिए दिया गया है तो diagram को skip बिलकुल मत कीजे diagram आप जरूर बनाईए टिप्स number nine जो आपके लिए है वो है do not repeat a word आप बार बार एक ही word को repeat मत कीजे for example Evans tries many times to escape from the jail and it was his fourth time when he is planning for his escape and H.M.Presence staff wanted to stop his escape तो escape, escape, escape यहाँ पे तीन बार आया हुआ है इसमें कुछ problem नहीं है अगर यह बार बार repeat हो रहा है चैप्टर से belong करता है चैप्टर में escape word का ही यूज किया गया इसमें कोई problem नहीं है लेकिन अगर आप चाहें तो इस repetition से बचने के लिए जैसे आपने हाँ पे दो बार escape का यूज किया है जो थर्ड टाइम आपका escape आया है आप यहाँ पे escape का कोई synonym यूज कर सकते है जैसे elopment तो इससे जब evaluator आपकी question को read करता है तो उनकी नजर इस चीज पर नहीं जाती और पता भी चलता है कि आपकी vocabulary कितनी अच्छी है यह जादा attractive भी लगता और इसमें कोई mistake भी नहीं है जो word chapter में आया हुआ है escape आपने इसको भी यूज किया है और आप उसका synonym भी लिख सकते हैं So I hope this video आपको useful लगी होगी आप इन टिप्स को यूज करेंगे अपने लोग क्वेस्टिन के आंसर को लिखते समय and if you like this video please do not forget to subscribe